Study Himachal की एक और सीरीज़ में आपका बेहद स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे हिमाचल प्रदेश इकोनॉमिक सर्वे 2020-21। दोस्तों, ये बहुत महत्वपूर्ण है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको पता होगा कि हिमाचल प्रदेश इकोनॉमिक सर्वे में जो भी सरकार की पिछले साल जो भी फाइनेंशियल ईयर है 2020-21 में जो भी अचीवमेंट प्राप्त की है, या जो भी योजनाएँ लागू की है, कितने लोगों को उस योजनाओं का लाभ मिला है, कितने लाभार्थियों को उसका लाभ मिला है, ये सभी इकोनॉमिक सर्वे में एक समरी बताई होती है। उसके बारे में ही चर्चा करेंगे, स्टेप बाय स्टेप करेंगे और चीज़ों को टोटली एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे जिससे आपके एग्ज़ाम के रिगार्डिंग हर पॉइंट क्लियर हो। चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार हिमाचल प्रदेश में सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी क्या रहने का अनुमान है। According to the economic survey 2020-21, what is the GDP in Himachal Pradesh estimated to be? वो है 6.2 प्रतिशत। माइनस, माइनस की बात हो रही है, माइनस सिक्स पॉइंट टू प्रतिशत। Himachal Pradesh to be registered negative growth of 6.2 प्रतिशत in financial year 2020-21 due to COVID nineteen pandemic. देखिए, हिमाचल प्रदेश की जो, अ, जो भी जीडीपी की ग्रोथ हुई है वो नेगेटिव ग्रोथ इस बार देखी गई है। देखिए, ये एक किसके कारण हुआ है? सरकार ने बताया है जो भी कोरोना वायरस पैंडेमिक है उससे इकोनॉमिक को, हिमाचल प्रदेश की जो भी इकोनॉमिक है उसको बड़ा ज़्यादा इफेक्ट किया है किसने, कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से। कई देखा होगा आपने, कई मंथ तो इंडस्ट्री बंद रही थी, सरकार को इंडस्ट्री बंद है तो टैक्सेस की कमी आई थी और भी बहुत सारे सरकार के खर्च हुए थे, तो इसके कारण माइनस सिक्स पॉइंट टू प्रतिशत इस बार क्या रही है, जीडीपी की ग्रोथ रही है, एक नेगेटिव ग्रोथ देखी गई है। इसी के बीच में हम चर्चा करें जो इकोनॉमिक सर्वे 2019 और 2020 में बताया गया था, जो हिमाचल प्रदेश की ग्रोथ थी वो 6.9 प्रतिशत रही थी प्लस में। उसी तरह से 2018 और 19 की बात करें तो इकोनॉमिक सर्वे में बताया गया था 7.1 प्रतिशत रही थी, किसमें, प्लस में, ठीक है, पॉजिटिव में, पॉजिटिव ग्रोथ थी। और उसी तरह से 2016 और 17 की बात करें, 2016 और 17 की बात करें तो इसमें देखा गया था 7 प्रतिशत। ये आपको याद रखना है। और ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो आपके साथ चर्चा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि according to the economic survey of Himachal Pradesh 2020-2021, how many families are registered under Him Care Yojana. देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण हिमाचल प्रदेश 2020-21 के अनुसार हिम केयर योजना के तहत कितने परिवार पंजीकृत हुए हैं। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उससे पहले दोस्तों आप हमें आ, कोई भी प्रॉब्लम आती है किसी भी रिगार्डिंग, फ्री व्हाट्सएप ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, एचपी पुलिस कांस्टेबल या पंचायत सेक्रेटरी के आपको नोट्स चाहिए तो वही हम आप आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है, हमारी टीम आपके साथ बात करने के लिए ट्वेंटी फोर आवर मतलब कि सुबह दस बजे से लेकर शाम आठ बजे तक आप हमें मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको हमारी टीम का जवाब मिल जाएगा। चलो शुरू करते हैं। क्या था, हिम केयर के बारे में बात हो रही थी, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा चार पॉइंट सिक्स टू लाख, मतलब चार लाख बासठ हज़ार लोगों ने रजिस्टर किया है। देखिए हिम केयर की बात करें तो हिमाचल प्रदेश केयर स्कीम है, जिसे हम हिम केयर के नाम से जानते हैं। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि हिम केयर की एब्रीवेशन क्या है, वो है हिमाचल प्रदेश केयर स्कीम। देखिए इसमें 4.62 लाख फैमिली रजिस्टर हुई है अभी तक, और इसमें अभी तक 1.25 लाख लोगों ने क्या किया है, इस योजना का लाभ उठाया है। मतलब कि जो भी कैशलेस ट्रीटमेंट है, 1.25 लाख लोगों ने इसका क्या करा है, इस योजना से जो भी कैशलेस ट्रीटमेंट करवाई है। और इसमें अभी तक सात हज़ार एक सौ उनतीस पॉइंट नाइन सेवन करोड़ रुपया खर्चा आ चुका है कैशलेस ट्रीटमेंट से सरकार का, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि according to economic survey Himachal Pradesh 2020-21 how many families are registered under Grihini Suvidha Yojana. Grihini Suvidha Yojana आपको पता होगा, इसमें क्या था कि गैस कनेक्शन प्रोवाइड किए जाते थे। तो इसके बारे में बात करें तो अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से, जो भी अभी इकोनॉमिक सर्वे जो हिमाचल प्रदेश सरकार ने जारी किया है उसके हिसाब से 2.95 लाख फैमिली को इसकी क्या क्या रजिस्टर कर चुके हैं गृहिणी सुविधा योजना के अंडर। देखिए सरकार का मेन विज़न था गृहिणी सुविधा योजना के तहत कि जो पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट बने और जो महिलाएँ हैं जो खाना घर पे बनाती हैं वो जैसे पोल्यूशन फ्री होगा, जैसे चूल्हे पर खाना बनाते हैं तो उससे जो कार्बन का उत्सर्जन ज़्यादा होता है, तो उसको कम करने के लिए सरकार ने 2.95 लाख फैमिली को अभी तक गैस कनेक्शन फ्री में बांटे हैं हिमाचल प्रदेश में। तो ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है कि according to the economic survey of Himachal Pradesh दो देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण हिमाचल प्रदेश 2020-21 के अनुसार मेधा प्रोत्साहन योजना के तहत मेधावी छात्रों को कितने रुपए की सहायता की जाएगी? इसका आंसर है वन लाख तक। देखिए जो ये जो मेधा प्रोत्साहन योजना है इसमें क्या है, जो भी मेधावी छात्र होंगे, ठीक है, इंटेलिजेंट छात्र होंगे जिन्होंने अपने क्या एकेडमिक्स में अपना अच्छा स्कोर किया होगा, उन्हें क्या फ्री में सरकार क्या है कोचिंग सेंटर में जो भी आप कोचिंग लेना चाहते हैं एक लाख तक की मदद करेंगे, एक लाख तक की मदद करेंगे। मतलब कि वो कोचिंग सेंटर बेशक हिमाचल प्रदेश के अंदर हो, अंदर हो या हिमाचल प्रदेश के बाहर, जहाँ पे भी आप कोचिंग लेना चाहते हैं वहाँ पे आपको एक लाख रुपए तक की मदद की जाएगी। जिन वो ही मेधावी क्षेत्र जिनके एकेडमिक्स में अच्छे मार्क्स हैं, एक मेरिट बनाई जाएगी, ठीक है, एक लाख तक। ये भी आपको याद रखना है, ये भी हिमाचल प्रदेश में बहुत बड़ी अचीवमेंट है। जो भी पुअर पीपल आते हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि उनको पुअर पीपल और साथ में वो क्या है एक एकेडमिक्स में भी वो अच्छे हैं, तो उनके लिए एक बहुत अच्छी क्या है हिमाचल प्रदेश सरकार के लिए बहुत अच्छी अचीवमेंट है कि उन्होंने इस तरह की योजना को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वरिष्ठ नागरिक स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत सरकार वरिष्ठ नागरिक को कितने रुपए का टॉप अप कवरेज प्रदान करेगी? Under the senior citizen health insurance scheme the government will provide to top up coverage of how many rupees to senior citizen. इसका जो आंसर होगा वो है तीस हज़ार तक। कितना? जी हाँ दोस्तों, तीस हज़ार तक। जो भी दोस्तों राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के अंडर आते हैं, देखिए पहले ये चीज़ समझिए, जो senior citizen health insurance scheme है उसमें क्या है, देखिए दोस्तों इसमें क्या है तीस हज़ार तक का क्या है कवरेज प्रोवाइड किया जाएगा। बट जो भी राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के अंडर जिनके पास स्मार्ट कार्ड है उसके अंडर ही ये एक स्कीम स्टार्ट की गई है जिसका नाम है senior citizen health insurance scheme, ठीक है। तो सरकार क्या करेगी, सीनियर सिटीजन को इसमें टॉप अप कवरेज दे दे जाएगी, दे जाएगा तीस हज़ार तक का, वो अपना फ्री में कैशलेस इलाज करवा सकते हैं। दोस्तों ये कि हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत कब की गई थी? देखिए when was the Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana launched. देखिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की बात करें तो ये 18 फरवरी 2016 को इसकी शुरुआत की गई थी। श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ही इसकी शुरुआत की गई थी। इसमें एक बहुत बढ़िया बात है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत क्या था, इसके अंदर 18 फरवरी 2016, ये आपको याद रखना क्वेश्चन बनता है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसके द्वारा शुरू की गई थी, वो है श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ही शुरू की गई थी 18 फरवरी 2016 को। इसमें क्या किया गया था, वन नेशन वन स्कीम के तहत जो भी नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम और modified national agriculture insurance scheme, मतलब कि वन नेशन क्या था, क्या कह रहा था मैं, वन नेशन वन स्कीम के तहत कि जो राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना है और दूसरी है संशोधित राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना को मर्ज करने के बाद वन नेशन वन स्कीम के तहत एक योजना बनाई गई जिसका नाम रखा गया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंडर ये आती है और इसको 18 फरवरी 2016 को लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उससे पहले आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं नोट्स के रिगार्डिंग, पावरफुल कोर्स होगा, आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। आ, किसी भी तरह की हेल्प चाहिए तो भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, हम आपकी हेल्प के लिए हर समय उपलब्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश पुनः खरीद एकल उपयोग प्लास्टिक योजना किसकी जयंती पर शुरू, शुरू की गई थी? On whose birth anniversary was the Himachal Pradesh buy pack single use plastic scheme launched? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, वो है महात्मा गांधी जी के बर्थ एनिवर्सरी पर, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के किसके, महात्मा गांधी जी के बर्थ एनिवर्सरी पर। देखिए यहाँ पे देखिए 2019 में हिमाचल प्रदेश में 150वीं जयंती मनाई गई थी किनकी, महात्मा गांधी के बर्थ की, हिमाचल प्रदेश महात्मा गांधी की जयंती मनाई गई थी 150वीं, ठीक है। उनके ही बर्थ पर जो ये है buy Himachal Pradesh buy pack single use plastic, अर्थात हिमाचल प्रदेश पुनः खरीद एकल उपयोग प्लास्टिक की जो योजना शुरुआत की गई थी। और इसमें क्या था कि जो भी ऐसी चीज़ें जो सिंगल यूज़ है और नॉन रिसाइकेबल है, जो एक वेस्ट मटेरियल है, ठीक है, उनको जब आप सरकार को प्रोवाइड करेंगे, जो भी आपके नगर पालिका है, ठीक है, वहाँ पे आप दोगे तो आपको पचहत्तर रुपये पर के जी के हिसाब से वो आपसे ख़रीदेंगे। तो एक बहुत अच्छी स्कीम है, तो आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि लोगों की समस्या का समाधान करने और मुख्यमंत्री जी से सीधा संवाद करने के लिए कौन सी हेल्पलाइन शुरू की गई थी? Which helpline has been started to solve the problem of people to interact directly with the chief minister? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका तो सभी को पता होगा। देखिए, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन, मुख्यमंत्री हेल्पलाइन, ए एंड बी दोनों हैं, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन। देखिए इसके बारे में चर्चा करें, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन का जो नंबर है वो है 1100। ये भी क्वेश्चन आता है 1100 कौन सी हेल्पलाइन है, तो ये आपको याद रखना है मुख्यमंत्री सेवा संकल्प योजना। देखिए आप मुख्यमंत्री जी से इस नंबर पे आप उनके सीएम ऑफिस में बात कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्ट ईमेल भी कर सकते हैं किसी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग, तो भी आपको उनका मैसेज देखने को, ईमेल का रिप्लाई भी जो भी उनके कस्टमर एग्जीक्यूटिव है, जो भी डिपार्टमेंट है, वहाँ से आपको ईमेल का रिप्लाई भी मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश ऐसी कौन सी योजना है जिसके अंतर्गत लोगों को बेटियों के महत्व और वन संरक्षण के बारे में जागरूक करने के लिए शुरू किया गया था? देखिए, ये एक बहुत अच्छी स्कीम है जो हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई थी, वो है एक बूटा बेटी के नाम। इसमें क्या था, इस योजना के तहत, ठीक है, एक बूटा बेटी के नाम बहुत महत्वपूर्ण स्कीम है। एक इसका ए होगा। देखिए, इस योजना के अंतर्गत लोगों को बेटियों के महत्व और वन संरक्षण के बारे में जागरूक करने के लिए शुरू किया गया था। इस योजना के अंतर्गत एक पौधा या पौधा किट कन्या के जन्म के उपरांत माता पिता को दिया जाएगा। देखिए क्या है, आप बेटी को जन्म देंगे तो तो क्या मिलेगा, हम हिमाचल प्रदेश सरकार क्या देगी, एक बूटे की किट देगी जहाँ पौधे होंगे जो आपको अपने घर में लगाने के लिए दिया जाएगा, और जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के होंगे जहाँ पे भी आप लगाएंगे उसकी देखभाल के लिए वो भी आया करेंगे जब तक वो बड़ा नहीं हो जाता। तो ये भी एक बूटा बेटी के नाम बहुत अच्छी स्कीम है, आपको याद रखना है। अगला है, प्रगति और विकास की प्रक्रिया में सभी लोगों की भागीदारी बढ़ाने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने कौन सा कदम लिया है? Which step has been taken by the government of Himachal Pradesh to increase the participation of all people in the process of progress and development? देखिए, इसका जो आंसर होगा वो होगा A, Himachal dot my government dot in. ये आपको याद रखना है। देखिए, my government portal Himachal dot my G O V dot in in a new link introduced for participation of the all the people in the process of progress and development. जो भी पार्टिसिपेट करना चाहता है हिमाचल प्रदेश के प्रोग्रेस के लिए, वो कुछ भी हो, तो यहाँ पे आप आ, क्या अपनी आ, कुछ भी यहाँ पे अपने आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं, कुछ भी आप करना चाहते हैं, पेड़ लगाना चाहते हैं, तो कोई भी चीज़ करना चाहते हैं हिमाचल प्रदेश की, जो भी हिमाचल प्रदेश के डेवलपमेंट में आप हिस्सा बनना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे अपनी क्वेरी डाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि under which scheme student for from class first to twelfth are getting free uniform from financial year 2018-19 से शुरुआत की गई थी इसकी, अभी तक ये चल रही है। ये है कौन सी स्कीम है, वो है अटल वर्दी योजना के तहत इस पे काम किया जा रहा है। अटल वर्दी योजना के तहत ये बहुत अच्छी स्कीम है।
जो भी सरकारी स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, इसकी 2018-19 फाइनेंशियल ईयर से इसकी शुरुआत कर दी गई थी। दो सेट हर साल आपको प्रोवाइड किए जाएंगे किसके, वर्दी के, फ्री वर्दी के, ठीक है। इस पे 73.50 करोड़ का खर्चा आता है, ये भी आपको याद रखना है। अब तक जो खर्चा आ चुका है, इतना खर्चा आ चुका है कि जो भी सरकारी स्कूल में फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़ते हैं उनके दो सेट एवरी ईयर दिए जाएंगे यूनिफॉर्म के, ये आपको याद रखना है। अगला है, अ, किस योजना के तहत 6000 प्रतिवर्ष किसान को दिया जाता है 2 पॉइंट हेक्टेयर से कम भूमि होने पर। Under which scheme 6000 per annum is given to the farmer having less, less than 2.0 hectare of land. दोस्तों ये जो योजना है ये है प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत दिया जाता है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत ये चीज़ें दी जाती हैं। देखिए जिनकी भी दो हेक्टेयर से ज़मीन कम है, ठीक है, और वो किसान है, उनको छः हज़ार पर एनुअली टोटल छः हज़ार रुपये आपको प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, किसानों की मदद के लिए छः हज़ार रुपया प्रोवाइड किया जाता है। देखिए ऐसा बताया गया है कि जनवरी 2021 तक, ठीक है, जनवरी 2021 तक अब तक नौ लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ तीस फार्मर को इसका बेनिफिट मिल चुका मिल चुका है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। जिसमें लगभग एक हज़ार एक सौ उनहत्तर करोड़ रुपए तक का खर्चा आ चुका है, ये भी याद आपको रखना है। जनवरी 2021 तक नौ लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ तीस फार्मर को इसका बेनिफिट भी मिल चुका है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है कि कि हिमाचल प्रदेश में ऐसी कौन सी योजना है जिसके तहत किसानों को 15 लीटर या उससे अधिक दूध उत्पादन करने के लिए पुरस्कृत किया जाएगा। Which is the scheme in which Himachal Pradesh under which farmer will be rewarded for producing 15 litre और मोर मिल्क। देखिए ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वो है इसका जो आंसर होगा वो है उत्तम पशु पुरस्कार योजना। देखिए इसमें हज़ार रुपया भी सरकार प्रोवाइड करती है, जब क्या होता है अवार्ड के रूप में या फिर प्राइजेस के रूप में सरकार हज़ार रुपया भी प्रोवाइड करती है। इसके तहत प्रदेश में जो भी गाय या भैंस प्रतिदिन 15 लीटर या उससे अधिक दूध देती है ठीक है, ये चेक करने आएंगे, तो उन सभी पशुपालकों को एक हज़ार रुपये का नगद इनाम भी दिया जाता है। देखिए, इस योजना के तहत सरकार किसानों को दूध उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करती है और एक दिन में पंद्रह लीटर या उससे अधिक दूध प्रदान करने वाले किसानों को पुरस्कार भी दिया जाता है, जो हज़ार रुपया इनाम भी दिया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के तहत पुरुष और महिलाओं उद्यमियों को मशीनों की खरीद पर कितने प्रतिशत की सब्सिडी दी जाती है? अंडर मुख्यमंत्री Swavlamban Yojana what percentage of subsidy will be given to male and female entrepreneur on the purchase of machine. दोस्तों इसका आंसर है वो है, इसका आंसर है पुरुष उद्यमी को पच्चीस परसेंट और महिलाओं को तीस प्रतिशत की क्या की जाती है, सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है। देखिए इसमें क्या है, क्या है, to encourage the youngster male entrepreneur government has decided to give subsidy up to, up to है, देखिए अप टू है पच्चीस प्रतिशत तक दी जाएगी और जो महिलाएं हैं उनको तीस प्रतिशत तक की सब्सिडी, अप टू तीस प्रतिशत की सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, इसमें भी चीज़ें देखी जाती है उसी हिसाब से अप टू है। अप टू में आपको दस परसेंट भी मिल सकती है पुरुषों को, बट ऐसा बताया गया है अप टू पच्चीस प्रतिशत पुरुषों को, तीस प्रतिशत महिलाओं को। ये आपको याद रखना है। अ, सभी जो भी रिकॉर्ड है आपके चेक करके उसके बाद ही आपको सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है। किस तरह से वर्क है, कितनी जगह है, ये चेक की जाती है। ठीक है, उसी प्रकार आपको सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है। कोई भी प्रॉब्लम आए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं seven five eight zero zero three zero one seven six one seven six. Thank you and have a nice day. God bless you all. Bye bye. Love you all.